हाथरस कांड में SIT की रिपोर्ट पर भी सियासी संग्राम छिड़ा हुआ है। दरअसल सात दिन पहले हाथरस में 121 लोगों की मौत हो गई थी और दर्जनों लोग घायल हुए थे, लेकिन बाबा पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। हमने आपको विस्तार से IndiaTV पर ही ये जानकारी दी कि एफआईआर में बाबा का नाम तक नहीं है और ना ही SIT रिपोर्ट में सूरजपाल उर्फ बाबा narayan sakar hari का नाम शामिल है। इसे लेकर अब BSP सुप्रीमो मायावती ने SIT की जांच रिपोर्ट पर सवाल खड़े किए हैं। मायावती ने SIT रिपोर्ट को राजनीति से प्रेरित बताया है। मायावती ने सूरजपाल उर्फ bhole baba पर एक्शन न लेने पर भी चिंता जताई है। BSP प्रमुख मायावती ने सोशल मीडिया के जरिए पूरा मुद्दा उठाया और इस मुद्दे को लेकर उन्होंने बाकायदा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट लिखा। उन्होंने लिखा, यूपी के हाथरस में सत्संग भगदड़ कांड में हुई 121 निर्दोष महिलाओं और बच्चों आदि की दर्दनाक मौत सरकारी लापरवाही का जीता जागता प्रमाण है। लेकिन अगली बात जो मायावती कह रही हैं वो इससे ज्यादा गंभीर है, क्योंकि प्रशासनिक लापरवाही तो हुई है, ये SIT की रिपोर्ट में भी है, लेकिन चिंता की बात क्या है वो आप देखिए। किंतु SIT की द्वारा सरकार को पेश रिपोर्ट घटना की गंभीरता के हिसाब से नहीं होकर राजनीति से प्रेरित ज्यादा लगती है। ये अति दुखद है। अब अगला ट्वीट वो क्या कर रही हैं वो भी आपको बता दें, वो भी जरा दर्शकों के सामने हम रख दें। इस अति जानलेवा घटना के मुख्य आयोजक bhole baba की भूमिका के संबंध में SIT की खामोशी भी लोगों की चिंताओं का कारण है। साथ ही उसके विरुद्ध कड़ी कार्रवाई के बजाय उसे क्लीन चिट देने का प्रयास किया जा रहा है। ये तो IndiaTV भी लगातार ये प्रश्न पूछ रहा है SIT की टीम से भी और पुलिस से भी कि जिसका ये सत्संग था क्या उसकी अपनी कोई जिम्मेदारी नहीं थी व्यवस्थाओं को लेकर, क्या उसकी अपनी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी? क्यों SIT की रिपोर्ट में उसे क्लीन चिट दे दी गई, क्यों उसका नाम शामिल नहीं है? सरकार, सरकार जरूर ध्यान दे ताकि ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति ना हो। ये बातें मायावती की ओर से कही जा रही है। मतलब ये कि मायावती सूरजपाल उर्फ bhole baba को क्लीन चिट देने पर सवाल खड़े कर रही हैं। मायावती 121 लोगों की मौत के लिए सरकारी लापरवाही को जिम्मेदार ठहरा रही हैं। उन्होंने पुलिस और प्रशासन के ऊपर आरोप लगाया। साथ ही साथ देवप्रकाश मधुकर जो कि मुख्य आयोजन करता है, गलती उसकी भी है। मायावती सूरजपाल उर्फ बाबा भोले को मुख्य आयोजक बता रही है। वो ये कह रही है कि केवल ये मधुकर जो है जिसका नाम सामने आया, जिसे गिरफ्तार कर लिया गया, केवल उसकी संलिप्तता नहीं है बल्कि खुद narayan sakar hari की गलती है। इसलिए मायावती SIT रिपोर्ट को राजनीति से प्रेरित बता रही हैं और सवाल पूछ रही हैं कि इस बाबा पर अभी तक कोई गाज क्यों नहीं गिरी, अब तक SIT की रिपोर्ट में इसका नाम क्यों नहीं है।
आपको बता दें कि हाथरस में 2 जुलाई को जो हादसा हुआ था उसमें जो एफआईआर दर्ज हुई थी उसमें सूरजपाल उर्फ bhole baba को आरोपी नहीं बनाया गया था और ये सवाल बार-बार IndiaTV ने भी उठाया। cm yogi आदित्यनाथ को जो SIT ने अपनी जांच रिपोर्ट भेजी है उसमें भी सूरजपाल उर्फ bhole baba के नाम का कहीं कोई जिक्र नहीं किया गया है। साथ ही उन्हें एक तरह से क्लीन चिट देने की कोशिश की गई है, जबकि वो जो चरण रज को लेने के लिए या बाबा के पीछे जो भीड़ दौड़ी थी अचानक से आ, उन, उनको मिलने के लिए, उन्हें नजर भर देखने के लिए या फिर उनके गाड़ी की भी धूल लेने के लिए जो भीड़ तैयार थी वो रोकी जा सकती थी अगर एक बार बाबा ये कह देता कि आप जहां पर खड़े हैं वहीं पर खड़े रह जाएं। लेकिन इस तरीके की तो कोई बात ही नहीं कही गई। हाथरस भगदड़ कांड में SIT ने 300 पन्नों की अपनी रिपोर्ट रखी है और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को ये रिपोर्ट सौंप दी गई है। इस रिपोर्ट में जांच कमेटी ने सूरजपाल उर्फ bhole baba को क्लीन चिट दी है। अब आप देखिए, कुछ बड़े सवाल हैं वो मैं आपके सामने रख रही हूं। हादसे के जिम्मेदार के तौर पर सत्संग के आयोजक को ठहरा दिया है। bhole baba की किसी गलती का जिक्र तक नहीं किया गया है। क्राउड मैनेजमेंट के पर्याप्त इंतजाम नहीं थे, ये बात तो किसी जांच के बिना भी समझ में आ रही थी। अगर क्राउड मैनेजमेंट होता तो इतनी बड़ी दुर्घटना तो नहीं होती, इतनी बड़ा, इतना बड़ा हादसा तो नहीं होता। सही इंतजाम होता तो मौत का आंकड़ा कम होता, ये बात तो बिना किसी जांच के भी समझ में आ जाती। लेकिन गलती किस किस पैमाने पर हुई है, क्या इसमें narayan sakar hari का कोई दोष नहीं है? यही बात चौंकाती है। SIT हादसे के पीछे किसी साजिश से भी हालांकि इनकार नहीं कर रही है। वो आपको बता दें कुछ प्रमुख बिंदु, जरा इसको यहीं पर रोक दें। कार्यक्रम के आयोजकों को मुख्य रूप से जिम्मेदार माना है। SIT की रिपोर्ट में ये इंपॉर्टेंट बात सामने आई है। हादसे के पीछे किसी बड़ी साजिश से भी इनकार नहीं किया जा सकता है और गहन जांच की जरूरत बताई है। देखिए अगला ही बिंदु क्या है कि अभी तक जितनी भी जांच हुई है उसमें यह तो कहा जा रहा है कि हाँ कोई साजिश हो सकती है और इसलिए इसकी आगे गहनता से जांच की आवश्यकता है। जांच समिति ने कार्यक्रम आयोजक के साथ साथ तहसील स्तरीय पुलिस और प्रशासन को भी दोषी पाया है। स्थानीय एसडीएम, सीओ, तहसीलदार, इंस्पेक्टर, चौकी इंचार्ज के द्वारा उनके दायित्वों का उन्होंने निर्वहन नहीं किया, उन्होंने लापरवाही बरती और इसके वो जिम्मेदार हैं। और आपने आपको सिलसिलेवार तरीके से बताया कि इनके ऊपर कानूनी कार्रवाई भी की गई है, इनका निलंबन भी हुआ है, सस्पेंशन भी किया गया है। लेकिन सवाल फिर वापस वही कि अभी तक narayan sakar hari को क्यों कल्प्रिट नहीं माना जा रहा है या फिर शक की सुई उनके ऊपर क्यों नहीं जा रही है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो इस वक्त हमने आपके सामने रख दिए जो SIT की रिपोर्ट में स्पष्ट तौर पर दिखाई दे रहे हैं। एडीजी आगरा जोन अनुपम कुलश्रेष्ठ और कमिश्नर अलीगढ़ चैत्रा बी की SIT में करीब 125 लोगों के बयान दर्ज किए गए हैं। इसमें सरकारी कर्मचारी हैं, कई पीड़ित परिवार शामिल हैं, कई चश्मदीद हैं जिनके बयान दर्ज किए गए हैं। रिपोर्ट बनाने से पहले इन लोगों से बात की गई है और जांच की गई है, इसकी सत्यता की भी पड़ताल की जाएगी। सत्संग का आयोजन कराने वालों ने सत्संग की कितनी शर्तों का पालन किया या पालन नहीं किया, इसका भी पूरा पूरा ब्यौरा SIT की इस रिपोर्ट में शामिल है। क्योंकि जो अनुमति मांगी गई थी वो तकरीबन 80 से पिचासी हजार लोगों की अनुमति थी, लेकिन दो ढाई लाख लोगों की मौजूदगी वहां पर थी। एटा से हमारे सहयोगी अभय पराशर इस वक्त लाइव जुड़ गए हैं। अभय, जरा ये बताएं कि SIT की रिपोर्ट में narayan sakar hari को दोषी नहीं माना गया है, ये एक चिंता का विषय है, लेकिन अभी तक जो भी जांच हुई है वो जांच किस तरफ इशारा कर रही है?
देखिए मीनाक्षी, सबसे हैरानी की बात यह है कि SIT की रिपोर्ट ही उसमें करीब 125 लोगों के बयान दर्ज करे, जो कि यहाँ की एडीजी हैं और साथ ही एसपी हाथरस हैं। जो कार्रवाई हुई, अब तक बयान दर्ज करने के बाद जो कार्रवाई हुई उसमें कुछ प्रशासनिक अधिकारियों के, कुछ पुलिसकर्मियों के जो है ट्रांसफर हुए, सस्पेंशन हुआ, लेकिन अब तक जितने आरोपी गिरफ्तार किए गए हैं, जो पुलिस के सूत्र हैं उनका साफ तौर पर यह कहना है कि मुख्य आयोजक के तौर पर देवप्रकाश मधुकर जो है उसी को लेकर फिलहाल जांच जो है आगे बढ़ रही थी कि आयोजक की जिम्मेदारी उसकी थी। इसके बाद कुछ और लोगों को गिरफ्तार किया, यानी कि आयोजक, सेवादार, इनकी तो गिरफ्तारी की जा रही है, लेकिन अब तक हमारे सोर्सेस ये बता रहे हैं कि हरि नारायण बाबा उर्फ सूरज पाल को सम्मन करने का भी कोई दूर दूर तक प्लान जो है वो भी यूपी पुलिस का नहीं है।
अच्छा अभय
हमारी बात हुई है, उनका साफ तौर पर यह कहना है कि अब तक जितने आरोपी गिरफ्तार हुए
जी अभय, ए, एक एक जानकारी आप और दें कि जिन लोगों की गिरफ्तारी भी हुई है वो क्या बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से हैं या कोई बहुत मालदार पार्टी दिखाई देती है जिन्होंने जानबूझकर लापरवाही की है, क्या ऐसा भी दिखाई देता है?
देखिए, अब तक जितने लोगों की गिरफ्तारी हुई है मीनाक्षी, उसमें सबसे रसूखदार जो है वो देव प्रकाश मधुकर है, क्योंकि वो ना केवल आयोजक था इस पूरे कार्यक्रम का, बल्कि आयोजक के साथ साथ वो बाबा का सबसे क्लोज एसोसिएट बताया जाता है, यानी कि चाहे वो पॉलिटिकल कनेक्शन हो या फिर फंडिंग की बात हो, क्योंकि फंडिंग को लेकर पुलिस ने साफ तौर पे यह कहा है कि पैसा कहां से आता था, चंदा कहां से आता था, राजनीतिक साजिश का जिक्र जो है वो भी पुलिस ने कहा था, हालांकि किसी पार्टी का नाम पुलिस ने नहीं लिया था। तो किस राजनीतिक पार्टी से चंदा आता है, कहां से फंडिंग होती है, बाबा का पैसा कहां पर इन्वेस्ट होता है, क्योंकि हमने कई सारे आश्रम देखे, कई सारी जो पिंक आर्मी फौज है वो देखी, बहुत सारा सामान जो है वो अलग-अलग आश्रम में बहुत बड़े पैमाने पर बेचा जाता था, जिससे लाखों रुपए जो है वो हर मंगलवार को जमा होते थे। तो इन सारी चीजों का सबसे ज्यादा जिसको जानकारी है वो है देवप्रकाश मधुकर।
जी।
इसके अलावा जितनी गिरफ्तारी हुई है मीनाक्षी, वो सेवादार है, उनकी वहां पर ड्यूटी लगती थी। कोई बहुत हाई प्रोफाइल देवप्रकाश मधुकर के अलावा इस पूरे मामले में अब तक गिरफ्तार नहीं हुआ है। पुलिस की टीम एक दो आश्रम पर जरूर गई थी, लेकिन जो आ, सूरज पाल है उससे पूछताछ तक की प्लानिंग अब तक पुलिस की नहीं है, जो कि जांच में अब तक ग्राउंड पर समझ आ रहा है।
जी। जी। ठीक है।